Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. मैं इस वीडियो में SSC MTS हवलदार का प्रीवियस ईयर पेपर से मैथ के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करने वाला हूं, जो कि सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं, परीक्षा में पूछे जा सकते हैं। तो आप वीडियो को एंड तक देखना। पहले क्वेश्चन का आंसर सभी बताएंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। पहले क्वेश्चन का आंसर सभी बताएंगे, ऑप्शन आपको दिखाई दे रहे होंगे स्क्रीन पर, ये ऑप्शन है। तो चलिए सॉल्व करते हैं इस क्वेश्चन को। ये एक वाटर कूलर कुछ मूल्य पर खरीदता है और उसे 20% लाभ पर बी को बेच देता है। बी इसे 10% लाभ पर सी को बेच देता है। यदि सी ने उसे छः हज़ार छः सौ छियासठ रुपये में ख़रीदा तो बी का लागत मूल्य क्या है? तो बी का लागत मूल्य बताना आपको, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। मान लीजिए ए का मूल्य था हंड्रेड, उसने बीस परसेंट के लाभ पर बी को बेच दिया। मान लीजिए ये था, ये ए के पास सौ रुपये की चीज़ थी, मतलब वाटर कूलर था, उस पर बीस परसेंट का लाभ ले, लेने के बाद एक सौ बीस रुपये में बेच दिया उसने बी को। अब ये बी का कॉस्ट प्राइस हुआ एक सौ बीस। अब उसने बी बी ने क्या सोचा, बी ने सी को बेच दिया दस परसेंट के प्रॉफिट पर, तो साढ़े मतलब एक सौ बीस का दस परसेंट निकालेंगे तो आप कितना हो जाएगा, एक सौ बत्तीस रुपये। एक सौ बत्तीस रुपये में सी को मिला, ये सी का कॉस्ट प्राइस हुआ एक सौ बत्तीस रुपये। अब सी अब बोला है कि यदि सी ने उसे छः हज़ार छः सौ छियासठ रुपये में ख़रीदा, लेकिन हमारे अकॉर्डिंग एक सौ बत्तीस की यूनिट की वैल्यू दे रखी है छः हज़ार छः सौ छियासठ, तो उसने पूछा है बी का लागत मूल्य कितना है, तो बी का लागत मूल्य कितना है एक सौ बीस। तो एक सौ बीस यूनिट की वैल्यू आपको निकालनी है, तो एक सौ बत्तीस यूनिट की वैल्यू छः हज़ार छः सौ छियासठ दे रखी है। तो आगे सॉल्व करेंगे हम, छः हज़ार छः सौ छियासठ को एक सौ बत्तीस से डिवाइड कर देंगे और एक सौ बीस से मल्टीप्लाई कर लेंगे। आप इसे सॉल्व कीजिएगा, तो आप इसे डिवाइड करेंगे फाइनली, तो इसका करेक्ट आंसर आएगा छः हज़ार साठ रुपये। छः हज़ार साठ रुपये इसका बी का कॉस्ट प्राइस आया। तो सेकंड ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। इस तरह आपको करना था, सिंपल सा क्वेश्चन था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर बताएंगे, दूसरा क्वेश्चन है, इसका जल्दी से आंसर बताओ। एक सौ आठ किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चल रही कोई ट्रेन किसी खंभे को बत्तीस सेकंड में पार करती है। ट्रेन की लंबाई मीटर में आपको पूछी है, तो मीटर में ट्रेन की लंबाई निकालने के लिए क्या करेंगे आप, तो ये जो दे रखी है यहाँ पे एक एक सौ आठ किलोमीटर पर आवर, इसे मीटर पर सेकंड में आप स्पीड को चेंज कर लेंगे। तो एक सौ आठ इसे मीटर पर सेकंड में चेंज करने के लिए बहुत से स्टूडेंट को पता नहीं होता है, तो पाँच बटे अठारह से मल्टीप्लाई करते हैं। तो यहाँ पे अठारह से डिवाइड करेंगे तो अठारह छिक्का एक सौ आठ और छः पन तीस, तो तीस मीटर पर सेकंड आ गई उसकी स्पीड। कितनी आ गई, तीस मीटर पर सेकंड, मीटर पर सेकंड आ गई, ठीक है। अब बोला है बत्तीस सेकंड में बत्तीस सेकंड में ट्रेन की लंबाई कितनी है? तो बत्तीस सेकंड मतलब डिस्टेंस निकाल लेंगे, उसी की लंबाई को डिस्टेंस बोलेंगे। तो बत्तीस से मल्टीप्लाई कर लो आप इसे, तो बत्तीस तिया कितना होता है? छियानवे, तो नौ सौ साठ आ गया। तो उसकी डिस्टेंस कितनी आ गई, ट्रेन की लंबाई कितनी आ गई? नौ सौ साठ मीटर। तो ये ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा, फर्स्ट ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाता है। आशा करता हूँ समझ में आ रहा आपको, आ रहा होगा आपको। तीसरे क्वेश्चन का आंसर बताएंगे सभी। ये आप ऑप्शन देख पा रहे हैं, अब इसका करेक्ट आंसर बताइए। ये उपन्यास लिखने में बी से दोगुना दक्ष है, मतलब ए की एफिशिएंसी बी की एफिशिएंसी से दोगुनी है। वे वे एक साथ मिलकर, मतलब ए और बी दोनों मिलकर चौबीस दिनों में एक उपन्यास का लेखन कार्य पूरा कर सकते हैं। ओके, ए कितने दिनों में उपन्यास अकेले लिख सकता है? अब मतलब ए के द्वारा, अकेले के द्वारा कितने दिनों में मतलब उपन्यास लिखा जा सकता है, यह पूछा आपसे। सिंपल सा क्वेश्चन है। दोनों की एफिशिएंसी दे रखी है, ए और बी की एफिशिएंसी दे रखी है, मतलब बी दुगना एफिशिएंट है बी से, बी से सॉरी ए दुगना एफिशिएंट है बी से, तो बी है एक तो वो है दो। अब आपको समझ में आया होगा। अब ये दोनों मिलकर चौबीस दिनों में कर रहे हैं, यहाँ पे एफिशिएंसी दोनों की कितनी है, दो और एक तीन, तो तीन से मल्टीप्लाई कर दो चौबीस को, तीन से मल्टीप्लाई करेंगे चौबीस को तो कितना आता है नाइन्टी सिक्स। ये टोटल नाइन्टी सिक्स आपका वर्क आ गया, मतलब टोटल कार्य आ गया। ये कितने दिनों में उपन्यास अकेले लिख सकता है, ये कितनी की एफिशिएंसी से लिख रहा है, सॉरी नाइन्टी सिक्स नहीं आएगा, चौबीस या बहत्तर, बाई मिस्टेक हो गया, चौबीस या बहत्तर हो गया टोटल। टोटल कार्य आ गया चौबीस या बहत्तर, बहत्तर आ गया। लेकिन बोला है एक ही एफिशिएंसी से, तो एक ही कितनी है दो, अब बहत्तर को दो से डिवाइड कर दो, बहत्तर को दो से डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा छत्तीस, छत्तीस दिनों में वो कर देगा। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, फोर्थ ऑप्शन इसका राइट आंसर आ जा आ जाता है। तो इस तरह आपको करना था, सिंपल सा क्वेश्चन था। चौथे क्वेश्चन का आंसर बताएंगे। Four sorry five point six K G का कि, कितना प्रतिशत एक सौ चालीस ग्राम है? आपको पूछा है पाँच पॉइंट छः किलोग्राम का कितना प्रतिशत एक सौ चालीस ग्राम है। आप सभी जानते हैं एक के जी में कितना ग्राम होता है, एक हज़ार ग्राम। तो फाइव पॉइंट सिक्स के जी में कितना ग्राम होगा, तो मल्टीप्लाई कर दो आप, तो कितना हो गया छप्पन सौ ग्राम, छप्पन सौ ग्राम आ गया। अब ये बोला है छप्पन सौ ग्राम का एक सौ चालीस ग्राम कितना प्रतिशत है, तो एक सौ चालीस ग्राम निकाल लेंगे उसके ऊपर इंटू हंड्रेड, तो परसेंटेज में निकाल, निकालने के लिए जीरो से जीरो कैंसिल हो गया, चौदह चौक छप्पन, तो टू पॉइंट फाइव परसेंट आ गया, टू पॉइंट फाइव परसेंट आ गया। पहला ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाता है। इस तरह आपको करना था, सिंपल सा क्वेश्चन था। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। पाँचवें क्वेश्चन का आप सभी लोग आंसर देंगे।
किसी वस्तु पर लागत मूल्य से साढ़े सैंतीस परसेंट अधिक कीमत अंकित किया जाता है, मतलब कॉस्ट प्राइस से साढ़े सैंतीस परसेंट अधिक कीमत अंकित किया जाता है, तो nine point zero nine percent की छूट दी जाती है, तो लाभ प्रतिशत निकटतम पूर्णांक में कितना है। देखो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे तरीके से करोगे तो बहुत ही आसानी से कर पाओगे। साढ़े सैंतीस परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू कितनी होती है, एक बट्टे बारह, सॉरी साढ़े सैंतीस परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू कितनी होती है, तीन बट्टे आठ, ये आपको आना चाहिए। तो इसकी फ्रैक्शन वैल्यू तीन बट्टे आठ होती है। तो मान लीजिए लागत मूल्य था आठ, उस पर तीन अधिक अंकित कर देते हैं तो कितना हो जाता है ग्यारह। मतलब कोई चीज़ थी आठ की, उस पर मतलब सी पी थी आठ और एम पी हमने अंकित करने के बाद तीन अधिक कर दिया तो ग्यारह। अब वो बोला है कि नौ nine point zero nine percent की छूट दी जाती है, तो इसकी फ्रैक्शन वैल्यू कितनी होती है, एक बट्टे ग्यारह। अब ग्यारह पे एक की छूट दी जाती है तो दस की बिकेगी कोई चीज़। तो हमें यहाँ पर एम पी कितना दे रखा है, एम पी मतलब मार्क प्राइस कितनी दे रखी है ग्यारह, और ग्यारह यूनिट की वैल्यू दे रखी है ग्यारह, तो हमें निकालने कितनी यूनिट की वैल्यू है, तो हमें लाभ प्रतिशत पूछा है। अब हमें एच पी निकाल लेंगे, एच पी कितना है दस, तो दस से मल्टीप्लाई कर दो तो ग्यारह बटे ग्यारह इंटू दस, तो कितना आ गया दस, दस आ गया एच पी। एच पी क्या है, सेलिंग प्राइस, तो सेलिंग प्राइस दस आ गया, लेकिन हमारा कॉस्ट प्राइस कितना था आठ था। अब आठ से दस कितना अधिक है दो, अब दो अधिक है कितने पर आठ पर, तो दो अधिक है आठ पर, तो हंड्रेड पे कितना, तो कितना आ गया twenty five percent, twenty five percent का प्रॉफिट हो गया उसे। सिंपल सा क्वेश्चन था, इस तरह आपको करना था, बहुत ही आसान क्वेश्चन था। आशा करता हूँ समझ में आ रहा होगा, अगर नहीं समझ में आया तो बहुत से स्टूडेंट समझ पा रहे हैं और उन्हें आसान लग रहा होगा, तो आपको एक से दो बार वीडियो देखनी है, आसानी से समझ में आ जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर बताएंगे। छठवें क्वेश्चन का आंसर बताओ सभी। रुपया इक्यावन सौ बीस रुपये की राशि पर साढ़े बारह परसेंट की दर से तीन वर्षों का चक्रवृद्धि ब्याज वार्षिक रूप से संयोजित कितना होगा। तो आपको चक्रवृद्धि ब्याज बताना है साढ़े बारह परसेंट की दर से तीन वर्षों का। तो आप साढ़े बारह परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू आप सभी जानते हैं एक बट्टे आठ होती है। तो मतलब पहले वर्ष आठ की चीज़ एक जोड़ने के बाद नौ की हो जा रही है। तो आपको यहाँ पर सिंपल से बताऊंगा, आठ की वस्तु मतलब आठ रुपये की राशि नौ रुपये की हो जा रही है, मतलब एक वर्ष में। तो तीन वर्षों में कितनी हो जाएगी, तो क्यू कर देंगे इनका, क्यू कर दो दोनों तरफ, कितना हो जाएगा ये पाँच सौ बारह आ जाएगा, पाँच सौ बारह इधर आ जाएगा सात सौ उनतीस। ये आप क्यू करना तो जानते ही हैं। तो ये तीनों वर्षों का हो गया। अब उसने बोला है मूलधन कितना है इक्यावन सौ बीस, लेकिन हमारे अकॉर्डिंग मूलधन कितना है पाँच सौ बारह। तो ये पाँच सौ बारह यूनिट की वैल्यू दे रखी है इक्यावन सौ बीस, हमें निकालने कितने की यूनिट की वैल्यू है सात सौ उनतीस यूनिट की वैल्यू। तो निकाल लो, आसानी से निकाल पाएंगे आप। तो कितना आ जाएगा बहत्तर सौ नब्बे आ जाएगा। क्योंकि कैसे आ जाएगा देखो, इक्यावन सौ बीस यूनिट की वैल्यू, ये मतलब पाँच सौ बारह यूनिट की वैल्यू दे रखी है, तो सात सौ उनतीस का यूनिट की वैल्यू निकालेंगे तो कितना आ जाएगा, बहत्तर सौ नब्बे। ये बहत्तर सौ नब्बे आ गया। लेकिन हमें यहाँ पर बोला है उसने मूलधन है इक्यावन सौ बीस, ये हमारा मिश्र धन आया है, तो बहत्तर सौ नब्बे में से हम इक्यावन सौ बीस माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा, इक्कीस सौ सत्तर आ जाएगा। अब माइनस करके देख लेना, करेक्ट आंसर फोर्थ ऑप्शन होगा। तो आशा करता हूँ समझ में आ रहा होगा आपको, इस तरह आपको करना था। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। आपने हमारी ये सभी वीडियो नहीं देखी है तो एग्जाम से पहले देख के जाइएगा, सभी आपके एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट हैं और हेल्पफुल हैं। तो चलिए वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। Thanks for watching my video.